नमस्कार दोस्तों, आज हम निष्ठा ऑनलाइन ट्रेनिंग के मॉड्यूल स्वस्थ विद्यालयी परिवेश निर्मित करने के लिए व्यक्तिगत और सामाजिक योग्यता विकसित करना के प्रश्नोत्तरी भाग के प्रश्न और उत्तरों को देखेंगे। आपको क्वेश्चंस को ध्यान से देखना है, उनका क्रम आगे पीछे हो सकता है और ऑप्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, बच्चों के समूह के बीच द्वंद्व मतलब झगड़े के मामले में आप एक शिक्षक के रूप में कौन सी युक्ति का उपयोग करेंगे? बच्चों के बीच संवाद करने में सहज बनाएँगे। एक शिक्षक संवेदनशीलता के गुण को चित्रित या दर्शा सकता है दूसरों की भावनाओं और विचारों से अवगत होकर। इनमें से कौन एक प्रभावी सहायक की विशेषता नहीं है? व्यक्ति के लिए समस्याओं का समाधान करना। छात्रों के लिए शिक्षकों को कक्षा के वातावरण में सकारात्मकता को बढ़ावा देने की आवश्यकता है ताकि छात्र अनुभव कर सकें सुरक्षित और स्वीकृत। तदानुभूति है, एम्पैथी है, किसी और की तरह महसूस करना और सोचना, to put yourself in other shoes. निम्नलिखित में से कौन सा संवेदनशील शिक्षक की विशेषताएँ हैं? छात्रों की आवश्यकताओं और समस्याओं के अनुरूप होना। स्कूल कक्षाओं में स्वस्थ वातावरण को बढ़ावा देने के लिए शिक्षकों के गुण और कौशल इस प्रकार हैं। संवेदनशीलता और देखभाल। किसी अन्य व्यक्ति के दृष्टिकोण से स्थितियों को देखने में सक्षम होने की योग्यता या दक्षता को निम्न रूप में जाना जाता है। दृष्टिकोण जानना। शिक्षक छात्रों को वास्तविक चिंता और रुचि का संप्रेक्षण कर सकते हैं आंख से संपर्क करके, आई कांटेक्ट द्वारा। चौकस श्रवण कौशल उपस्थित करने के लिए एक शिक्षक को छात्रों के निम्नलिखित पर ध्यान देने की आवश्यकता होती होगी। सभी पे आवश्यकता है ध्यान देने की, मौखिक अभिव्यक्ति पर भी, व्यवहार और कार्य पर भी, और गैर मौखिक भाव पर भी। ये हो गया है। टेन क्वेश्चंस थे हमने, टेन क्वेश्चन के आंसर दे दिए हैं और कुछ भी छोड़ा नहीं है। अब इसको सबमिट करेंगे तो you just completed, score हो गया टेन आउट ऑफ टेन और टाइम आपका तीन मिनट छः सेकंड लगा है। तो आपका अब हंड्रेड परसेंट प्रशिक्षण हो जाएगा। अगर नहीं हुआ है तो देख लीजिए कुछ छूटा तो नहीं है, और फिर भी नहीं हो रहा है तो ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर हंड्रेड परसेंट दिखने लगेगा।
और आपको पता ही है, अब तो पहला मॉड्यूल कर चुके हैं कि सर्टिफिकेट कितने टाइम में आता है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।